Students, आज हम पढ़ेंगे Principle of Scalar Chain Principle of Scalar Chain दो चीजों का flow बताता है Authority and Communication Principle of Scalar Chain दो चीजों का flow बताता है एक तो Authority, दूसरा Communication जैसा कि आप यह डाइग्राम में देख पा रहे हैं कि यह A तो यानि यह Superior Level पर है फिर B, फिर C यह सब बराबर के Level के हैं जैसे कि एक Organization है, मानलो एक School ही है तो उस School में सबसे principle, जो Superior Authority है तो कोई भी information है तो वो कैसे transfer होगी A से, B से, B से, C से C से, D से तो यह बता रहा है, Communication कैसे हो रहा है नीचे Flow में जा रहा है और Authority किसके पास जदा है A के पास जदा है ठीक है जैसे कि आपको भी application देना है, तो ऐसा तो नहीं है कि डारेक्ट आप प्रिंसिपल सरके पास जाके दियाएंगे नई तो हम किस तरीके से देंगे पहले आप देंगे monitor को monitor किसको देगा, class teacher को class teacher फिर principle तक देगा ठीक है, लेकिन कोई emergency आगी इन emergency तो यह scalar chain को तोड़ना पड़ता है जैसे कि माल लो N के department में आग लगे, ठीक है और F ने देखा तो क्या इस scalar chain को follow करना चाहिए नहीं, तब तक तो N बचेगा ही नहीं, अगर F पहले E पे जाएगा, D पे जाएगा, C पे जाएगा तो F बचे, N बचेगा ही नहीं तो इस चीज में इस scalar chain को तोड़ना पड़ता है तोड़ने के लिए क्या करेगा F डारेक्ट N के पास चला जाएगा तो इसी को बोलते हैं Gank Plank